Very Good Morning Students Class 10th और Class 12th के एस्टूरेंट्स के लिए Yesterday CBAC ने अपने Official Website पे Sample Paper Release कर दिया है Means किस पैटर्न पे Class 10th और Class 12th का जो Term 1 का Paper है वो Conduct किया जाएगा तो किस तरीके से आपको Sample Paper डाउनलोड करना है हम आपको सिस्टेम पे लेकर चलते हैं वहाँ जाके आपको दिखाएंगे किस तरीके से आप Sample Paper को डाउनलोड करना है Class 10th और Class 12th दोनों का Sample Paper आ चुका है चलिए हम अपने सिस्टेम पे लेकर चलते हैं हाँ Student अब मैं आ गया हूँ सिस्टेम पे देखे किस तरीके से आपको Sample Paper डाउनलोड करना है या फिर आप जाके वहाँ से देख सकते हैं सबसे पहले आप लोगों किलिक करना है CBAC.NIC.IN देखिए मैंने किलिक किया ये option कुल कराएगा CBAC Central Board of Secondary Education आपको इस पे किलिक करना है जब आप इस पे किलिक किजिएगा तो हमारा option आएगा New Website Saras Result और Academic Website Sample Question Paper जब आप इस पे किलिक किजिएगा तो आएगा यहाँ पे देखिए कौन फियर में 2021-2022 के लिए भी आगया है देखिए तो इस पे किलिक किजिएगा तो ये खुल कर आएगा दोनों option के लिए Class 10 तूरल दोनों के लिए किलिक किया मैंने Class 10 के लिए अब ये Class 10 के सारे सब्जेक्ट का ये खुल कर आगया है सबसे उपर में हमें दिया हुआ है Science का SQP का मतलब होता है Sample Question Paper और ये है Marking Asking आपको किलिक करना है जो भी सब्जेक्ट का देखना है आपको यसे मैं सलेखना है Science का आप सिलिट किये Science के सामने देखिए ये खुल कर आगया Sample Question Paper Term 1 2021-22 Class 10 के लिए अब देखिए टाइम कितना दिया हुआ है 90 minutes और General Instruction क्या है Question Paper contains 3 sections Section A has 24 questions Attempt and 20 questions 24 questions में से आपको 20 questions ही Attempt करने है Section B में 24 questions होंगे आपको 20 questions Attempt करने है Section C में 12 questions होंगे You have to attempt only 10 questions Means total questions जो आपको करने होंगे वो 50 होंगे अब इसके बाद देखिए मैं आपको open करके दिखा रहा हूँ आप इसको अपने सिस्टम पर भी open देखिए ये हमारा कुल कर आगया Sample Paper Class 10 का Means कुल मिला के आपको 50 questions करने होंगे Science Class 10 के student को 90 minutes के अंदर में यहाँ पर लिखा हुआ है All questions carry equal marks जब आप 40 को divide कीजएगा 50 से तो आपके marks आएंगे 0.8 यह एक questions के लिए आपको 0.8 marks मिलेगा और total number of questions होंगे 60 और आपको total में से आपको 50 attempt करने है और देखिए जो हमारा 5th instruction लिखा हुआ है There is no negative marking Negative marking नहीं होगी तो आप इस तरीके से जाके कोई से भी class का में 10-12 दोनों का देख सकते हैं अगर आप maths का देखना चाहें तो यहांब देखिए Maths basic math standard दोनों है Maths ascender बज़ जाएगा तो SQP पर select कीजएगा जब SQP पर select कीजएगा यह खुल किया जाएगा अब देखिए Maths का खुल कर आगया यह 90 minutes का paper Maths करी होगा Maximum marks 40 होगा तो देखिए यहां क्या है Question paper contains 3 parts A, B and C Section A consists of 20 questions of 1 mark each 20 questions में से आपको 16 questions ही करने है Section B में भी 20 questions होगे सारे questions बर माल के होगे You have to attempt 16 questions Section C में 10 questions होगे You have to attempt 8 questions Means 16 plus 16 हो जाएगा 32 और plus 8 हो जाएगा 40 40 marks का question होगा और 40 questions आपको attempt करने होगे लेकिन यह खुशखबरी आप लोगों के लिए है कि इसमें internal choice होगी Means Maths के paper में 50 questions होगे और आप लोगों को 40 questions ही attempt करने है ठीक है इस तरीके से आप जाके CVAC की official website पे अपना sample paper को देख सकते हैं तो देखिए sample paper जाएगा तो class 11-22 आएगा यहाँ पे year 2021-22 यहाँ पे class 10-12 10 तो दिखा दिये मैंने 12 पे किलिए सारा subject आ जाएगा Accountancy, Chemistry देखिए यहाँ पे एक class 12 कभी मैं open करके दिखाता हूँ आपको प्लिक करना है आपको SQP पे देखिए आगे यहाँ पे Chemistry, Term 1 2021-22 के लिए 90 minutes का paper होगा 35 questions होगे पहले section इसमें भी 3 section होगा A, B, C Section A में 25 questions होगे You have to attempt 20 questions Section B में 24 questions होगे You have to attempt 20 questions Section C में 6 questions होगे You have to attempt 5 questions Means, total आपको 45 questions करने होगे और total number of questions कितने होगे? 55 तो class 12 वालो के लिए जो एक question होगा वो 0.77 marks का होगा I hope चीज समझ में आ गई होगी Yet, if you are getting any problem Text me मैं separate video बनाऊंगा Maths के लिए, Science के लिए और class 12 के लिए Physics और Chemistry के लिए मैं separate video लो कराऊंगा कि किस तरीके से paper बनेगा आप लोगा ठीक है? If you have not subscribed the channel for the latest information Please like, subscribe and share the channel ठीक है? मिलते हैं बहुँ जरू